Good morning second class. बेटा, मैंने आप लोगों को EVS में चैप्टर नंबर टेन पढ़ाया था। हमारे चैप्टर का टाइटल था Our Helpers. इसमें हमने उन लोगों के बारे में बात की थी, ऐसे लोगों के बारे में बात की थी जो हमारी डेली लाइफ में हम लोगों की हेल्प करते हैं, ठीक है। फिर देखो वो कौन-कौन से लोग थे हमने पढ़ा था, जैसे कि शेफ़ जो खाना बनाते हैं, कारपेंटर जो फर्नीचर का काम करते हैं, टेलर जो हमारे लिए कपड़े सिलते हैं, स्टेशनर जिनसे हम स्टेशनरी का सामान खरीदते हैं, केमिस्ट जिनसे हम दवाइयाँ खरीदते हैं, फ्लोरिस्ट जिससे हम फ्लावर्स खरीदते हैं, फिर मिल्कमैन जिससे हम मिल्क लेते हैं, क्लोथ मर्चेंट यानी कि जिनसे हम कपड़े खरीदते हैं। फिर हमने पढ़ा प्लम्बर जो हमारे नल को, हमारे जो पाइप ख़राब हो जाती है उनको सही करते हैं, मैकेनिक जो हमारे व्हीकल, हमारे जो वाहन ख़राब हो जाते हैं जैसे बस, स्कूटर, ठीक है, कार, उनको सही करने का काम करते हैं, उन्हें हम मैकेनिक कहते हैं। फिर हमने कॉबलर पढ़ा था जो हमारे शूज़ अगर ख़राब हो जाते हैं, हमारी चप्पलें अगर ख़राब हो जाती है तो उसको सही करने का काम करते हैं, उन्हें हम कॉबलर कहते हैं। टीचर जो हमें पढ़ाते हैं, डॉक्टर जो बीमार लोगों को ठीक करते हैं, लॉयर जो कि कोर्ट में अपने जो वकील जो लोग हैं, जैसे कि अगर मान लो कि मैं हूँ, अगर मैं कोर्ट में गई हूँ तो मुझे मेरा वकील मुझे बचाने का काम करेगा, ठीक है। और इंजीनियर क्या करते हैं, रोड और बिल्डिंग्स बनाने के काम करते हैं। तो ये सारे क्या हैं, ये सारे हमारे Helpers हैं, ये सब हमें हेल्प करते हैं। कुछ भी अगर हमें चाहिए, मान लो हमें फ्लावर खरीदना है तो हम किसके पास जाएंगे, फ्लोरिस्ट के पास, वो हमारी हेल्प करते हैं। अगर मुझे मेडिसिन चाहिए तो हम केमिस्ट के पास जाएंगे, अगर मुझे फर्नीचर बनाना है तो हम कारपेंटर के पास जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे Helpers हैं। अब देखो इसमें वर्ड मीनिंग्स था Helpers, Helpers यानी कि सहायता करने वाला। सेकंड है ऑक्यूपेशन, ऑक्यूपेशन मतलब कारोबार या फिर धंधा, ठीक है। जो भी काम हम करते हैं जिससे हम पैसे कमा सकते हैं, ठीक है, तो वो क्या है, हमारा ऑक्यूपेशन है। थर्ड है शेफ, शेफ यानी बावर्ची, जो खाना पकाने वाला व्यक्ति होता है वो। कारपेंटर यानी कि बढ़ई, यानी कि जो लकड़ी का काम करते हैं। टेलर यानी कि दर्जी, यानी कि कपड़े सीलने वाला। स्टेशनर यानी जो लिखने के सामान बेचता है वो स्टेशनर कहलाता है। केमिस्ट यानी दवा बेचने वाला। मिल्कमैन यानी दूध बेचने वाला। क्लोथ मर्चेंट यानी कपड़ा व्यापारी यानी कपड़ा बेचने वाला। प्लम्बर यानी नल आदि का काम करने वाला व्यक्ति। और मैकेनिक यानी कि मिस्त्री, ठीक है। तो ये हुआ। अब देखो कॉबलर, कॉबलर कौन होते हैं, मोची। टीचर यानी अध्यापक यानी जो हमें पढ़ाते हैं। डॉक्टर, डॉक्टर को हम हिंदी में कहते हैं चिकित्सक। और डॉक्टर कौन होते हैं, जो बीमार लोगों की सहायता करते हैं, उनको ठीक होने में मदद करते हैं। लॉयर यानी कि वकील। इंजीनियर यानी कि यंत्र बनाने वाला यानी कि बिल्डिंग्स बनाने वाले, ठीक है। मेक थिंग्स यानी चीज़ें बनाना, सेल थिंग्स यानी चीज़ें बेचना, और रिपेयर थिंग्स यानी चीज़ों की मरम्मत करना। तो ये वर्ड मीनिंग्स आप लोगों को करने पड़ेंगे, ठीक है। तो आप इनको करेंगे। अब बात आती है एक्सरसाइज की। तो एक्सरसाइज पार्ट में फर्स्ट है tick the correct option.
टिक द करेक्ट ऑप्शन में फ़र्स्ट पूछा है हु सेल्स फ्लावर्स यानी कि फ्लावर्स कौन बेचता है? केमिस्ट बेचता है फ्लोरिस्ट बेचता है या प्लम्बर बेचता है? तो हमने पढ़ा कि फ्लावर जो बेचता है उन्हें हम क्या कहते हैं? फ्लोरिस्ट कहते हैं। तो इसलिए हमने फ्लोरिस्ट पर टिक कर दिया। सेकंड है हु रिपेयर्स व्हीकल्स यानी कि जब हमारे वाहन, चाहे हमारे स्कूटर हो, बाइक हो, अगर वो ख़राब हो जाता है तो उसको रिपेयर कौन करता है? कॉबलर, मैकेनिक या स्टेशनर? तो हमने पढ़ा था कि वो कौन होते हैं? मैकेनिक होते हैं, ठीक है? थर्ड है डैश स्टिचेस आवर क्लोथ्स हमारे कपड़े कौन सीता है? टेलर, शेफ या बार्बर? तो हमें पता है जो कपड़े सिलता है उन्हें हम क्या कहते हैं? टेलर कहते हैं। तो हमने टेलर पे टिक कर दिया। नेक्स्ट है filling the blanks with suitable words हमें फिलिंग द ब्लैंक्स करना है। फ़र्स्ट है a dash teaches the students कौन होता है जो बच्चों को टीच करता है, यानी पढ़ाता है? तो वो कौन होते हैं? वो टीचर होते हैं। तो हमने इस पे लिख दिया टीचर। सेकंड है different people do different kinds of dash अलग अलग तरह के लोग अलग अलग तरह का क्या करते हैं? वर्क करते हैं, यानी कि काम करते हैं। थर्ड है a dash repairs our vehicles कौन हमारे व्हीकल को रिपेयर करता है? तो वो होते हैं मैकेनिक। फोर्थ है अ डैश सेल्स मिल्क दूध कौन बेचता है? दूध बेचने वाले को हम क्या कहते हैं? मिल्क मैन कहते हैं। तो हमने यहाँ लिख दिया मिल्क मैन। फिफ्थ है a dash treat sick sick people बीमार लोगों को कौन ट्रीट करता है? तो वो होते हैं डॉक्टर। ठीक है? नेक्स्ट है write T for true and F for false statement यानी कि हमें ट्रू फॉल्स करना है। ट्रू फॉल्स में देखो फ़र्स्ट क्या पूछा है हमसे? We can buy medicine from chemist हम मेडिसिन यानी कि दवाइयाँ खरीद सकते हैं केमिस्ट से। तो ये ट्रू था तो हमने यहाँ लिख दिया टी। सेकंड है a mechanic repairs taps and pipes जो मैकेनिक होते हैं, वो नल और पाइप सही करते हैं। तो ये है फॉल्स क्यों? क्योंकि मैकेनिक तो वो होते हैं जो हमारे व्हीकल्स को ठीक करते हैं। और टैप और पाइप को ठीक करने वाले को हम क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं प्लम्बर। ठीक है? तो ये गलत था, इसलिए हमने लिखा फॉल्स। थर्ड है a lawyer treats sick people जो लॉयर होता है, वो बीमार लोगों को सही करता है। तो हमने पढ़ा था बीमार लोगों को जो सही करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? डॉक्टर कहते हैं। ठीक है? तो ये फॉल्स है। फोर्थ है we buy stationery from a stationer हम स्टेशनरी का सामान एक स्टेशनर से खरीदते हैं। तो बिल्कुल सही है, हमने लिख दिया ट्रू। नेक्स्ट है an engineer makes roads buildings etcetera जो इंजीनियर होते हैं वो रोड और बिल्डिंग इस तरह की चीज़ें बनाते हैं। तो ये ट्रू था, इसलिए हमने टी लिख दिया।
नेक्स्ट है match the following. Match the following में देखिए ये जो फर्स्ट पिक्चर है इसमें ये जो आदमी है ये जूते चप्पल ठीक कर रहा है। तो जो हमारे जूते चप्पलों को ठीक करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? कॉबलर कहते हैं। सेकंड देखिए ये जो आदमी है ये पाइप वगैरह ठीक कर रहा है, तो जो पाइप वगैरह ठीक करने का काम करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? प्लम्बर कहते हैं। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पे देखो प्लेन दिख रहा है आपको, तो ये कौन है जो प्लेन उड़ाने का काम करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? पायलट कहते हैं। और जो बस ड्राइव करने का काम करते हैं उन्हें हम ड्राइवर कहते हैं। ठीक है, जो भी ड्राइव करने का काम करते हैं उन्हें हम ड्राइवर कहते हैं। फिर देखिए answer the following questions. Answer the following question में फर्स्ट पूछा है वाई डू पीपल वर्क, लोग वर्क क्यों करते हैं, काम क्यों करते हैं? तो हमने लिखा people work to get money, लोग काम करते हैं ताकि उन्हें मनी मिल सके, पैसा मिल सके। सेकंड है what is an occupation, occupation क्या होता है? When work is done to earn money, जब कोई काम किया जाता है जिससे कि पैसे कमा सकें, it is called an occupation, तब हम उसको क्या कहते हैं? ऑक्यूपेशन कहते हैं। थर्ड है what does a carpenter do, carpenter क्या करते हैं? A carpenter makes furniture, carpenter क्या करते हैं? फर्नीचर बनाते हैं। फोर्थ है what does an engineer do, engineer क्या करते हैं? An engineer makes roads, buildings etcetera. जो इंजीनियर होते हैं वो रोड, बिल्डिंग इस तरह की चीज़ें बनाने का काम करते हैं। फिफ्थ है what does a doctor do, doctor क्या करते हैं? A doctor treats sick people, doctor बीमार लोगों को ट्रीट करते हैं, उनको ठीक करते हैं। सिक्स्थ है from where do we buy buy medicine, हम मेडिसिन कहाँ से खरीदते हैं? तो हमने लिखा we buy medicine from a chemist, हम केमिस्ट से खरीदते हैं मेडिसिन। ठीक है, तो ये हमारा पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अब इस चैप्टर में जो वर्ड मीनिंग्स है, tick the correct option, filling the blanks, true false और आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ये सब आपको अपने नोटबुक में कंप्लीट करना है। अगर आपके पास बुक है तो आप बुक में भी करेंगे और नोटबुक में भी करेंगे। ठीक है, ये पूरा वर्क अपना कंप्लीट कर लीजिएगा। Read the chapter, complete your work and learn the chapter. मिलेंगे फिर हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.